नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णमूर्ति आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आईओसी ने फिर से डिविडेंड अनाउंस किया हुआ है। मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको जो है 17.5% डिविडेंड यील्ड मिला है आपको इस साल का। जो रिटर्न आपको डिविडेंड के थ्रू मिला हुआ है मेरे रिकमेंडेशन प्राइस के अनुसार, वो रिटर्न आपको जो है बहुत ही ज़्यादा है। मैं दिखा रहा हूँ कैसे आपको नाइनटीन्थ मई का जो है इंडियन ऑयल का आज का जो नोटिस आया हुआ है, यहाँ पे आप देख लो, फाइनेंशियल रिजल्ट इसने अपडेट किया हुआ है। यहाँ पे जो भी है आपका इधर दिया होगा, हाँ, recommendation final dividend of final dividend मतलब होता है जो भी बोर्ड मीटिंग के बाद डिविडेंड अनाउंस्ड होता है एजीएम मीटिंग के बाद मेनली, तो 1.5 रुपीज पर शेयर। तो यहाँ पे देख लो, जो भी फाइनल डिविडेंड होगा वो 30 डेज जो भी रिकॉर्ड डेट होगा उसके अंदर आपको पे कर दिया जाएगा। तो रिकॉर्ड डेट अभी अनाउंस नहीं हुआ है, जब भी होगा मैं आपको गाइड कर दूंगा, वो आप न्यूज़ में अपडेट रहें। अगर आपके पास ये शेयर्स है सिक्सटी रुपीज़ के प्राइस से मैं बोल रहा हूँ, अगर आपने होल्ड करके रखा हुआ है वन not five, one not six पे भी चल रहा है, बस आप बैठे रहो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है आपको। डिविडेंड यील्ड ही आपको जो है 15% 17% मिल रहा है, मतलब 10 लाख का Investment है आपका, ऑलमोस्ट आपका one point seven, one lakh seventy five thousand rupees जो है एज ए डिविडेंड मिलता है आपको साल का। तो ये सब कंपनी, चाहे पीएफसी हो गई, आरईसी हो गई, ये कंपनी हो गई, ओएनजीसी हो गई, इसीलिए बोलता हूँ जब भी नीचे दाम पे लोगे डिविडेंड यील्ड आपका बढ़ जाएगा। मैं बता रहा हूँ कैसे। यहाँ पे देखो, the final dividend in addition to the interim dividend. Interim dividend मतलब होता है एजीएम मीटिंग से पहले जो बोर्ड मेंबर्स डिसाइड करते हैं डिविडेंड। हर क्वार्टरली रिजल्ट आता है, मान लो रिजल्ट अच्छा रहा, मोनोपोली कंपनी है, तो वहां पे वो डिविडेंड अनाउंस करते रहते हैं। तो यहाँ पे इसने टेन रुपीज फिफ्टी पैसे ऑलरेडी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में जो है डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। मैं अपने लाइव में हमेशा बोल रहा हूँ, सिक्सटी रुपीज के प्राइस से मैंने बोला हुआ था आपको, अगर आप होल्ड किए होते सिक्सटी रुपीज के प्राइस से डिविडेंड यील्ड, तो दोस्तों डिविडेंड कितना अनाउंस हुआ है आपको पूरे फाइनेंशियल ईयर में, टेन पॉइंट फाइव डिवाइड बाई सिक्सटी, जो प्राइस में मैंने रिकमेंडेशन दिया था आपको seventeen point five into hundred कर दो इसका, तो ऑलमोस्ट आपको 17.5% का जो है डिविडेंड यील्ड है। समझ गए। मान लो आप वन not five पे लेते हो, मैं बता देता हूँ आपको, वो हेल्प करेगा आपको। मान लो वन not five पे आपने लिया तो सेम डिविडेंड तो सेम रहने वाला है, टेन पॉइंट फाइव डिवाइड बाय आपने कितने पे लिया, वन not five पे, मान लो जो भी प्राइस चला उस पर लिया होता आपने, मान लो, तो कितना हो गया, पॉइंट वन इंटू हंड्रेड कर दो, तो आपको जो टेन परसेंट का डिविडेंड मिला होता। तो मान लो वही आप थोड़े नीचे प्राइस पे लिए होते, डिविडेंड यील्ड आपका बढ़ गया होता, और आपका जो कैपिटल एप्रिसिएशन है वो तो अलग ही हुआ है, सिक्सटी रुपीज़ का बाइंग था और अभी चल रहा है वन not five का। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना, जो कंपनी मोनोपोली में लिया बिजनेस समझो कंपनी का, और कुछ नहीं समझना है। कंपनी का बिजनेस क्या है, नीचे दाम पे मिलता है आपको पीएसयूज कंपनी खास करके डिविडेंड के लिए, ऊपर दाम पे नहीं। ऊपर दाम पे लोगे तो कोई दिक्कत तो नहीं है, मोनोपोली कंपनी है, प्रॉफिट कर रही है, लंबा टाइम लगेगा, डिविडेंड यील्ड आपको मिलता रहेगा, उसमें कोई दो राय नहीं है आपको। लेकिन जो अगर नीचे दाम पे लोगे तो वेल एंड गुड है, वेल एंड गुड है, उससे अच्छा तो आपको Investment कुछ है ही नहीं। इतना तो 17.5% तो आपको कुछ दे भी नहीं रहा, आपको कोई भी इंस्ट्रूमेंट्स आपको रिटर्न नहीं दे पा रहा साल का, तो वो आप कर लो। और कैपिटल एप्रिसिएशन तो आपको होगा ही होगा उसमें, तो पीएफसी, आरईसी हो गया, ओएनजीसी हो गया, आईओसी हो गया, कोल इंडिया अच्छे दाम पे मिले तो देख लेना। तो ये सब कंपनी जो है आप उसको बेट कर सकते हो।
जो प्रॉफिट मेकिंग कंपनीज है। रिकॉर्ड डेट अनाउंस नहीं हुआ है, जब भी होगा मैं गाइड कर दूंगा, और जो भी एक्स डेट है जो भी होगा गाइड कर दूंगा। अगर आपने होल्ड किया हुआ है तो होल्ड किया रहो, जो निकल गए होंगे सिक्सटी पे बाई करके सिक्सटी टू पे निकल गए होंगे वो, वो उनकी मर्जी है। लॉन्ग टर्म में कंपनी अच्छी चाहिए आपको, और देखना तीन चार साल में ये, ये मौके मिलते रहते हैं आप। तो वन पॉइंट फाइव जीरो पर से जो है डिविडेंड अनाउंस हुआ है, जो भी रिकॉर्ड डेट होगा मैं इसको आपको बता दूंगा, उसके थर्टी डेज के अंदर जो है पैसे आपके बैंक अकाउंट में आ जाएंगे। तो दोस्तों बस यही था, मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Trading और Demat account लिंक जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां पे जाके ओपन कर सकते हो। कुछ भी सहायता हो एट पी एम लाइव आता हूँ, वहां पे आके पूछ लो। सारे social media site, Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, जहां भी आपको Learning Mirror देखे ज्वाइन कर लेना। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।